हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं छाया और मेरे किचन में आपका स्वागत है। कोई भी त्यौहार हो, अधिकांश घरों में besan ke ladoo, besan ki burfi या mohanthal तो बनता ही है। mohanthal, burfi या besan ke ladoo बनाने के लिए जो बेसन तैयार किया जाता है उसका आज हम बहुत ही आसान तरीका देखेंगे। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लेंगे 2 कप बेसन। अब हम इसमें डालेंगे 2 टेबल स्पून मेल्टेड घी। घी को बेसन में अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब हम इसमें हल्का गर्म दूध डालते हुए इसका आटा तैयार करेंगे। आटा हमें पूड़ी के आटे के जैसा टाइट लगाना है। तो आटा हमने लगा लिया है। अब हम आटे की छोटी छोटी लोई बनाकर तैयार करेंगे। हमें पूड़ी की लोई से भी छोटी छोटी लोई बनाकर तैयार करना है। सारी लोई हमने बनाकर तैयार कर ली है। अब हम इसे बेलेंगे। हमें इसे ज़्यादा पतला रखते हुए नहीं बेलना है। तो इसी प्रकार से हम सारी लोई को बेलकर तैयार कर लेंगे। सारी लोई को हमने बेल लिया है। अब हम इसे फ्राई करेंगे। फ्राई करने के लिए घी को हमने गरम कर लिया है। फ्लेम को हम लो टू मीडियम रखेंगे। बहुत ही कम समय लगता है इन्हें फ्राई करने में। तो दोनों साइड से हमें अच्छा सा कलर आने तक इन्हें फ्राई करना है। इस तरह से दानेदार बेसन बनाना बहुत ही आसान हो जाता है और इसमें घी भी बहुत ही कम लगता है। दोनों साइड से अच्छा सा कलर आने के बाद हम इसे निकाल लेंगे और इसी प्रकार से सभी को फ्राई कर कर तैयार करेंगे। तो सभी को हमने फ्राई कर लिया है। अब हम इसे इस प्रकार से छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ लेंगे। इस प्रकार से तोड़ने से इसे पीसना आसान हो जाएगा। तो सभी को तोड़ने के बाद अब हम इसे एक मिक्सी जार में डालेंगे और इसे पीस लेंगे। मिक्सी को हमें एक साथ नहीं चलाना है, रुक रुक कर चलाएंगे और इसे पीसेंगे। तो पीसने के बाद अब हम इसे बाउल में निकालेंगे। इस प्रकार से हमने इसे पीसकर तैयार कर लिया है। अब हम इसे एक बार और भूनेंगे। गैस ऑन करके पैन में 2 से 3 टेबल स्पून घी को गर्म करेंगे। गैस की फ्लेम को हम लो रखेंगे और अब हम इस बेसन को भूनेंगे। बेसन को भूनने में हमें केवल 4 से 5 मिनट का समय लगेगा, तो लगातार हम इसे चलाते रहेंगे। इस प्रकार से दानेदार बेसन बहुत ही कम समय में और बहुत ही कम घी में बनकर तैयार हो जाता है। इस बेसन से आप लड्डू, mohanthal या burfi कुछ भी बना सकते हैं। तो 4 से 5 मिनट हमने इसे भून लिया है और इसमें से बहुत ही अच्छी खुशबू भी आ रही है। तो अब हम गैस की फ्लेम को बंद करेंगे। perfect mohanthal की पूरी रेसिपी देखने के लिए लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, आप वहां जाकर वीडियो देख सकते हैं। इस दानेदार बेसन से लड्डू बनाने के लिए 1 कप शक्कर का बूरा और थोड़ा सा इलायची पाउडर डालकर आप लड्डू बना सकते हैं। बहुत ही दानेदार और टेस्टी लड्डू बनकर तैयार होते हैं। तो आप इस प्रकार से दानेदार बेसन बनाकर mohanthal, burfi या लड्डू की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.